हाल ही में pm modi lakshadweep जाते हैं। Lakshadweep वो जब गए उसके बाद उन्होंने वहां कई सारी तस्वीरें खिंचवाई। वो तस्वीरें हम सब ने देखी क्योंकि Social Media एक्स पर उन्होंने सारी तस्वीरें साझा की हैं। बहुत सारे दर्शकों ने ये तस्वीरें देखी होंगी उनकी Lakshadweep की, और उसके बाद उन्होंने आग्रह भी किया लोगों से कि वो भी Lakshadweep आएं। आप और हम तो इसको आमतौर पर देख रहे हैं कि ये तस्वीरें प्रधानमंत्री narendra modi गए और उन्होंने साझा कर दी, लेकिन विशेषज्ञ इसको अलग तरीके से, अलग नजरिए से देख रहे हैं। दरअसल ये जो तस्वीरें हैं प्रधानमंत्री narendra modi की Lakshadweep को लेकर, ये खास तौर पर एक बड़ा जवाब माना जा रहा है Maldives को। Maldives, अब ऐसा क्यों? Maldives कहां से आ गया Lakshadweep के बीच? Maldives और Lakshadweep की जो दूरी है वो मात्र 700 किलोमीटर की है, यानी कि बेहद पास है दोनों एक दूसरे के। आप में से बहुत सारे दर्शक होंगे जो Maldives गए होंगे। कई लोग वहां पर हॉलीडेज मनाने जाते हैं, छुट्टियां मनाने जाते हैं, अपना वक्त बिताना, वक्त बिताने जाते हैं फैमिली के साथ। लेकिन आप में से कितने दर्शक ऐसे हैं जो Lakshadweep गए हैं? Lakshadweep की अगर तस्वीरें जो प्रधानमंत्री narendra modi ने साझा की हैं वो अगर देखें तो बहुत खूबसूरत है Lakshadweep. उसके जो तट हैं वो बेहद खूबसूरत हैं और इसी वजह से प्रधानमंत्री ने भी आह्वान किया है सबसे कि वो यहाँ ज़रूर आएं। Maldives भी इसी वजह से जाना जाता है क्योंकि वहाँ पर जो टूरिज्म का मेन सोर्स है वो वहाँ के तट हैं। उन तटों को देखने के लिए ही, वहाँ पर समय बिताने के लिए ही लोग दूर-दूर से Maldives पहुँचते हैं। और भारत से तो हर साल लगभग 2 लाख के आसपास की संख्या होती है पर्यटकों की जो वहाँ जाती है, और उसी से वहाँ की इकॉनमी भी एक तरीके से चलती है। Maldives की इकॉनमी, इकॉनमी का जो बड़ा हिस्सा है वो भारतीय पर्यटक ही वहाँ जाकर चलाते हैं, क्योंकि 2 लाख से ज़्यादा पर्यटक वहाँ पर पहुँच रहे हैं। और Maldives एक छोटा देश है, बहुत बड़ा नहीं है, और इसकी जो दूरी है Lakshadweep से 700 किलोमीटर की है। लेकिन अब जो वजह है, वहां पर जो नेतृत्व परिवर्तन हुआ है, अब जो वहां के राष्ट्रपति हैं वो बदल चुके हैं। इससे पहले वहां के जो राष्ट्रपति थे उनका नाम था राष्ट्रपति इब्राहिम सोले, और इब्राहिम सोले के कार्यकाल के दौरान भारत और Maldives एक दूसरे के बहुत करीब आए। वहां पर बहुत सारा निवेश किया गया भारत की ओर से, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए बहुत सारा निवेश किया गया। इसके अलावा 2 हेलीकॉप्टर और एक डोनियर एयरक्राफ्ट भी भारत ने वहां पर डोनेट किया था, और इन्हीं के मेंटेनेंस के लिए वहां पर सैनिक तैनात किए गए थे भारत की ओर से। जो नए राष्ट्रपति आए जिनका नाम है मोहम्मद मुइजू, ये चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के बहुत करीबी माने जाते हैं, यानी कि चीन का प्रभाव इन पर बहुत ज्यादा है। और अब ये कह रहे हैं इंडिया आउट, इन्होंने नारा दिया है इंडिया आउट का। मीडिया रिपोर्ट्स के हिसाब से ये जब सत्ता में आने वाले थे उससे पहले इन्होंने चुनाव प्रचार किया। इनके साथ की जो गठबंधन वाली सहयोगी पार्टी थी इनकी पीएनसी, वो भी लगातार इंडिया आउट का बखान कर रही थी और उसी को लेकर, उसी नारे को लेकर ये आगे बढ़े और सत्ता में काबिज हो गए। अब सत्ता में काबिज होने के बाद जैसे कि ये चीन के करीबी हैं, साफ समझा जा सकता है कि चीन के हिसाब से ही ये काम भी करेंगे आगे। और चीन एक तरीके से कट्टर दुश्मन है भारत का, क्योंकि वो भारत की तारीफ कभी भी नहीं सुन सकता ना देख सकता।
और ना ही जो ये तमाम देश हैं जो उसके करीब आना चाहते हैं उनको करीब आने देगा। इसलिए चीन अपनी चाल चलता हुआ यहाँ कहीं ना कहीं जरूर दिखेगा, क्योंकि चीन के बेहद करीबी माने जाते हैं Maldives के नए राष्ट्रपति मोहम्मद मोइजू। अब मोहम्मद मोइजू ने जो इंडिया आउट का नारा दिया, ये क्यों दिया? क्योंकि Maldives में 75 सैनिक तैनात हैं, भारतीय सैनिक, इनकी संख्या जो है 75 है, 75 भारतीय सैनिक वहां पर तैनात हैं। जैसा मैंने आपको बताया, इससे पहले जो राष्ट्रपति थे इब्राहिम सोले, उनके कार्यकाल के दौरान भारत और Maldives एक दूसरे के बहुत पास आ गए थे। वहां पर बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर में जो पैसा है वो भारत की ओर से लगाया गया। इसके अलावा दो हेलीकॉप्टर, एक डोनियर एयरक्राफ्ट भी डोनेट किया गया। इमरजेंसी मेडिकल सर्विस, रेस्क्यू और समुद्र की निगरानी और पेट्रोलिंग के लिए ये हेलीकॉप्टर्स वहाँ यूज होते हैं। लेकिन इन हेलीकॉप्टर्स की मेंटेनेंस के लिए ये जो सैनिक वहां पर तैनात किए गए थे भारत की ओर से, इसी वजह से किए गए थे ताकि उनकी मेंटेनेंस भारत के सैनिकों द्वारा की जा सके, उनको ऑपरेट उन्हीं के द्वारा ही वहां पर किया जाता है। जब इब्राहिम सोले, इनसे इब्राहिम सोले का जब कार्यकाल था तो इंडिया फर्स्ट का नारा उनकी तरफ से दिया जाता था और भारत के बहुत अच्छे मित्र भी वो माने जाते थे। उस वक्त बहुत आसपास आ गए थे भारत और Maldives. लेकिन अब क्योंकि वहां पर सत्ता परिवर्तन हुआ है और इस सत्ता परिवर्तन के बाद अब मोइजो की सरकार वहां पर आ गई है जो कि चीन के बेहद करीबी है, तो इसने नारा दिया है इंडिया आउट का नारा। यहाँ पर जो सैनिक है उनको हटाने की बात तो उनकी ओर से की ही जा रही है। इसके अलावा हाइड्रोग्राफिक सर्वे खत्म अब वहां पर कर दिया जाएगा। ये सर्वे क्या है मैं आपको बताती हूँ। एक तरीके से एक समझौता है, एक डी, डील है ये Maldives और साथ साथ भारत के बीच में। लेकिन इसकी जो एक्सपायरी डेट है वो है 7 जून 2024, यानी कि उस दिन ये जो अग्रीमेंट किया गया है Maldives और भारत के बीच ये खत्म हो जाएगा। अग्रीमेंट आखिर क्या था? समझौता था कि Maldives में जो आइलैंड है उसके पानी पर भारत रिसर्च कर सकेगा और समझौते के तहत भारत को Maldives के जो आइलैंड के पानी, रीफ, लगून, वहाँ की जो कोस्ट लाइन है, समुद्री धारा है, उनके ऊपर रिसर्च करने का एक मौका दिया जाएगा। वहाँ की जो हाई टाइड्स हैं, लो टाइड्स हैं, उनको स्टडी बेसिकली किया जा सकता है भारत की ओर से। भारत के वैज्ञानिक वहाँ पर जाकर इसको स्टडी कर सकते हैं। ये जो अग्रीमेंट है 7 जून 2024 को खत्म हो जाएगा और Maldives चाहता है, वहाँ की जो नई सरकार है वो चाहती है कि आगे वो इस अग्रीमेंट को रिन्यू ना करे, इसको खत्म कर दे। अब आप ये भी समझिए कि आखिर भारत के लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों है Maldives. पहले भी मैंने इसका जिक्र किया था कि 700 किलोमीटर की दूरी है Lakshadweep से भारत की, बहुत ज़्यादा ये दूरी दूरी नहीं है, समुद्री दूरी इतनी ही है मात्र इनके बीच में। तो ऐसे में Maldives से होकर ही हिंद हिंद महासागर से अगर कोई जहाज़ गुजरता है तो वो Maldives से होकर ही गुजरता है। कोई व्यापारिक जहाज़ है भारत का या फिर कोई भी किसी भी तरीके का जहाज़ है, अगर वो हिंद महासागर से क्रॉस होता है तो Maldives के रास्ते ही क्रॉस होता है। तो ऐसे में अगर Maldives के साथ उसके रिश्ते अच्छे होंगे तो उनकी हिफाजत भी एक तरीके से Maldives कर सकेगा।
इसके अलावा चीन का दबदबा क्योंकि वहां पर अब बढ़ता जा रहा है, जैसा मैंने बताया कि जो नई सरकार वहां पर आई है वो चीन के बेहद करीब है, मोइजू जो वहां के राष्ट्रपति हैं। तो अगर चीन का दबदबा Maldives में बढ़ जाएगा तो मात्र 700 किलोमीटर की दूरी है Lakshadweep पर। Lakshadweep पर अपनी निगरानी और भारत का जो तटीय क्षेत्र है उस पर अपनी निगरानी अच्छे से चीन रख पाएगा, यानी कि भारत पर अपनी तीखी नज़र वो Maldives के जरिए रख सकता है, क्योंकि जो दूरी है वो बेहद कम है और इसी वजह से चीन Maldives की नई सरकार को आकर्षित करने का प्रयास कर रहा है। तो ये जो केवल तस्वीरें डाली थी pm modi ने, कहा ही जा रहा है कि केवल ये आ, मात्र तस्वीरें नहीं हैं, लोगों से आह्वान जरूर किया गया Lakshadweep आने का ताकि Lakshadweep को पर्यटन स्थल बनाया जाए।